हेलो, नमस्कार, जय हिंद। हम लोग बजट के बारे में चर्चा करने वाले हैं। बजट जो जारी हो चुका है और बजट जो जारी हुआ है उसमें बजट के प्रावधान क्या क्या, किस प्रकार से बजट जारी हुए हैं, क्या सरकार की रणनीतियाँ रही है, इसके बारे में सब कुछ हम लोग डिटेल्स में देखेंगे। तो Video अच्छा लगे तो Video को लाइक कर दीजिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव Video सबसे पहले आपके सामने प्रस्तुत हो सके। देखते हैं बजट के बारे में, बजट क्या क्या है। बजट के बारे में हम लोग केंद्रीय बजट 2024-25, केंद्रीय बजट 2024-25 को इसको पढ़ने के लिए कौन-कौन से बिंदु हम लोग ध्यान में लेंगे। तो 2000 दरअसल जो है ये बजट जो है ये बजट 2000, क्योंकि इस समय 2024 का लोकसभा का चुनाव है, आम चुनाव होने वाला है, दो हज़ार, 2024 का लोकसभा का आम चुनाव होने वाला है, इसलिए ये ब्रिटिश ट्रेडिशन है, ब्रिटिश ट्रेडिशन है, ब्रिटिश एक परंपरा है, पहले से परंपरा चलती आ रही है कि जिस साल चुनाव होता है, जिस साल चुनाव आम से आम चुनाव होता है लोकसभा का, उस साल अंतरिम बजट पेश किया जाता है, फुल बजट पेश नहीं किया जाता है। क्योंकि संभव संभावना होती है कि हो सकता है सरकार आ भी जाए, सरकार न भी न भी आए, ये एक ट्रेडिशन परंपरा है, चाहे आए चाहे ना आए वो अलग बात है, लेकिन एक ट्रेडिशन है कि जिस साल चुनाव होता है, आम चुनाव होता है, उस साल फुल बजट पेश नहीं किया जाता, अंतरिम बजट पेश किया जाता है। इसलिए अंतरिम बजट पेश किया गया, फुल बजट पेश नहीं किया गया है। बजट के विषय में क्या किस प्रकार से पढ़ेंगे, तो बजट के विषय में मौजूदा कार्यकाल की उपलब्धियां क्या होगी इसके बारे में पढ़ेंगे। भारतीय अर्थव्यवस्था की वर्तमान स्थिति किस प्रकार की है इसके बारे में देखेंगे। मंत्रालय विशिष्ट आवंटन, किस मंत्रालय को कितना धन आवंटित किया गया है, और निष्कर्ष के बारे में इसके इस पर चर्चा करेंगे कि निष्कर्ष के बारे में क्या निकलता है। बजट के बारे में अगर बात करें, बजट जो है कर लेन देन और योजनाओं का ब्लूप्रिंट होता है। जैसे सरकार को राजस्व कहाँ से प्राप्त होने वाले हैं, पिछले पिछले वर्ष में, एक वर्ष में सरकार का राजस्व कहाँ से प्राप्त हुए हैं, कहाँ गए हैं, कहाँ कितना, कहाँ से कितना पैसा आया है, कहाँ कितना पैसा गया है, तथा आने वाले समय में सरकार को कितना पैसा आने की अनुमान है, राजस्व के तौर पर सरकार को कितना पैसा आने के अनुमान है तथा सरकार कितना पैसा अनुमानतः खर्च करने वाली है, इसके बारे में जो कुछ भी एक विवरण होता है वही बजट कहलाता है, वही बजट कहलाता है। दरअसल बजट आप अपना भी बना सकते हैं, जैसे और बजट जो है कि दो दिन के लिए, चार दिन के लिए, हफ्ते दिन के लिए, महीना दिन के लिए, एक वर्ष के लिए, पाँच वर्ष के लिए, इतना दिन के लिए बना सकते हैं। जैसे एक पेज लीजिए, एक पेज लीजिए, उसके दो भाग कर दीजिए। एक साइड में आप अपनी आप आप आपको एक महीने में एक साइड में लिखिए कि आपको एक महीने में कहाँ से पैसा आने वाला है, पैसा कहाँ से आने वाला है, और एक साइड में लिखिए कि पैसा कहाँ खर्च करने वाले हैं। एक महीने के अंतर्गत पैसा कहाँ से आपको कितना आएगा और उस पैसे को आप कहाँ खर्च करने वाले हैं। ये आपका एक महीने के लिए बजट हो गया। आप चार दिन के लिए चार दिन का बजट हो गया, जितना दिन के लिए बनाए। उसी प्रकार से सरकार, क्योंकि सरकार के करोड़ों, सरकार के खर्चे और आवंटन जो है कि लाखों करोड़ों रुपए के होते हैं, इसलिए वो वर्ष के आधार पर एक वर्ष के लिए एक बजट तैयार किया जाता है, यानी कि पिछले वर्ष में कहाँ से पैसा आया है और अनुमानतः कितना पैसा आया है और अनुमानतः कितना खर्च किया गया है, आने वाले एक वर्ष में क्या कहाँ से कितना खर्च पैसा आने वाला है तथा कहाँ खर्च होना होने वाला है, इसके बारे में एक ब्लूप्रिंट जो है बजट कहलाता है। तो बजट को समझ गए होंगे। आगे देखते हैं, संविधान में आर्टिकल एक सौ बावन सॉरी एक सौ बारह है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 112 है और अनुच्छेद 112 जो है कि वार्षिक वित्तीय विवरण, वार्षिक वित्तीय विवरण के बारे में बताता है, यानी कि बजट के बारे में नहीं बताता है। हालांकि इसे बजट ही है, ये बजट ही है वार्षिक वित्तीय विवरण, वो संविधान के आर्टिकल 112 में बजट शब्द का उल्लेख नहीं है, बजट शब्द का उल्लेख नहीं है, वार्षिक वित्तीय विवरण शब्द का उल्लेख है, तो बजट कहीं भी नहीं लिखा हुआ है। लेकिन वार्षिक वित्तीय विवरण जो है, वार्षिक वित्तीय, वार्षिक मतलब एक वर्ष का, यानी कि अनुदानता एक वर्ष का वित्तीय विवरण, यानी कि वित्त से संबंधित विवरण जो है कि, यानी कि एक वर्ष के लिए विवरण प्रस्तुत कर देना वार्षिक वित्तीय विवरण कहलाएगा और उसी को सामान्य बोलचाल की भाषा में बजट बोलते हैं। बाकी संविधान में बजट शब्द का उल्लेख नहीं है। तो आर्टिकल 112 है, संविधान का अनुच्छेद 112 है। अब आपको बताना होगा कि संविधान का अनुच्छेद 112 संविधान के किस भाग में आता है, आप कमेंट करके जवाब देंगे। नेक्स्ट देखते हैं, मौजूदा कार्यकाल की उपलब्धियां क्या है। मौजूदा कार्यकाल की जो कुछ भी उपलब्धियां बताई गई है बजट में उस पर चर्चा करेंगे और उसके बाद ग्राफ से भी देखेंगे कि कहाँ पर किस प्रकार की सरकार में उपलब्धि हुई है, किस प्रकार की नहीं हुई है, कमी हुई, क्या भी हुई है, जिसमें उसको देखेंगे। गरीबी कल्याण देश का कल्याण, यानी कि गरीबी के क्षेत्र में सरकार ने क्या किया है। डीबीटी, डीबीटी का मतलब होता है direct benefit transfer, direct benefit transfer, यानी कि लाभकारी के खाते में डायरेक्ट रूप से उसका लाभ प्रोवाइड करा देना, ये होता है डीबीटी। तो डीबीटी के थ्रू 2.7 लाख करोड़ रुपए की बचत का अनुमान लगाया है, बचत किया गया 2.7 लाख करोड़ रुपया। इसका मतलब यह है कि 2.7 लाख करोड़ रुपए डीबीटी के थ्रू बचत की गई है, यानी कि अगर डीबीटी का इस्तेमाल नहीं किया गया होता तो ये पैसा बर्बाद चला जाता और ये बर्बाद कहाँ जाता, भ्रष्टाचारी में बर्बाद हो जाता। इसका यही मतलब है कि ये पैसा जो है कहाँ बर्बाद होता, भ्रष्टाचारी में बर्बाद होता, क्योंकि डीबीटी का हुआ है यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट, यानी कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर हुआ है, मतलब कि जो लाभ करता है, जो लाभ प्राप्त करने वाला है, जिसको लाभ प्राप्त हो रहा है, उसके खाते में डायरेक्ट हो गया है, तो बीच के जो बिचौलिए भ्रष्टाचारी हैं उनको कुछ नहीं मिला है। यानी कि अगर ये नहीं होता, यानी कि डीबीटी का सिस्टम नहीं होता, तो ये कितना खर्च होता भ्रष्टाचार में, 2.7 लाख करोड़ रुपए, इतने करोड़ भ्रष्टाचार में चले जाते। तो भ्रष्टाचार से बचाया गया है 2.7 लाख करोड़ रुपए।
25 करोड़ लोग, 25 करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से बाहर आए। बहुआयामी गरीबी का मतलब कि गरीबी एक एक आयामी हो सकती है, बहुआयामी हो सकती है, लेकिन गरीबी को जब भी देखेंगे तो बहुआयामी के स्तर पर देखा जाता है। बहुआयामी का मतलब कि multi dimensional, multi directional, multi directional का मतलब कि आप सिर्फ इस बात से अनुमान नहीं लगाएंगे कि वो क्या खाता है, उसके खाने के लिए पैसे हैं कि नहीं, सिर्फ इस बात से अनुमान नहीं लगाएंगे उसके गरीबी का अनुमान। जब उसकी गरीबी का अनुमान लगाएंगे तो इस बात को भी ध्यान में रखेंगे कि उसका स्वास्थ्य कैसा है, उसने स्वा, अच्छा स्वास्थ्य प्राप्त कर पाया कि नहीं कर पाया, उस, उसका शिक्षा कैसा रहा, शिक्षा अच्छी से प्राप्त कर पाया कि नहीं कर पाया, उसने समाज में उसकी हैसियत क्या, समाज में उसका प्रभुत्व क्या रहा, समाज में कुछ योगदान दे पाया जो मुख्य धारा में समाज के में योगदान दे पाया कि नहीं दे पाया। इस प्रकार की जो कुछ भी समाज में होने वाली गतिविधियां हैं उन सभी गतिविधियों को ध्यान में रखकर तब जो है कि गरीबी का निर्धारण करेंगे, गरीबी का आकलन करेंगे, तो इसे बोलेंगे मल्टी डायमेंशनल गरीबी, यानी कि बहुआयामी गरीबी। तो इस बहुआयामी गरीबी से 25 करोड़ लोगों को बाहर किया गया है। पीएम स्वनिधि योजना, एक पीएम स्वनिधि योजना है, इसके तहत अठहत्तर लाख अठहत्तर लाख रेहड़ी पटरी वालों को ऋण सहायता प्रदान किया गया है। यानी कि पीएम स्वनिधि योजना के तहत कुछ ऋण प्राप्त किया जाता है, कम कम पैसे प्राप्त किए जाते हैं, दस हज़ार, बारह हज़ार, बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार, इस प्रकार के ऋण प्राप्त किया जाता है। लेकिन उस ऋण को लोन देने के लिए कुछ भी गिरवी नहीं रखा जाता है। यानी कि जो रेहड़ी पटरी वाले हैं उनको प्राप्त किया जाता है, क्योंकि रेहड़ी पटरी वाले के पास लोन दे, गरीब गिरवी रखने के लिए होगा ही क्या, नहीं होगा तो नहीं देंगे, कुछ गिरवी नहीं रखेंगे, तो उनको ये प्राप्त करने के लिए, और इस पर ब्याज भी बहुत कम लगता है, छः परसेंट के आसपास ब्याज लगता है, तो ब्याज बहुत कम लगता है। इसलिए अठहत्तर लाख जो है, लगभग अठहत्तर लाख रेहड़ी पटरी वालों को ऋण की सहायता उपलब्ध कराई जा चुकी है इस योजना के तहत। एक दशमलव चार करोड़ युवाओं को कौशल भारत मिशन के तहत प्रशिक्षण प्राप्त हुआ है। कौशल भारत मिशन, ये मिशन चला, प्रशिक्षण प्राप्त करने के लिए मिशन चला था कौशल भारत मिशन, इसके तहत एक दशमलव चार करोड़ युवाओं को प्रशिक्षण प्राप्त कराया जा चुका है। देखिए, अब कुछ लोग कमेंट करें करके बताएंगे कि ऐसा तो कुछ हुआ नहीं। देखिए, हम वो बात करेंगे जो सरकार ने बजट में पेश किया है, जो सरकारी आंकड़े हैं, बाकी जमीनी स्तर पर क्या हुआ है आप खुद देख लेंगे और कमेंट करके बताएंगे भी हमें। पीएम मुद्रा योजना, पीएम मुद्रा योजना के तहत 24 करोड़ फंड स्वीकृत किए गए हैं। 24 करोड़ फंड स्वीकृत किए गए हैं युवाओं को उद्यमी बनाने की आकांक्षाओं को बढ़ावा देने के लिए। यानी कि युवाओं, पीएम मुद्रा योजना के तहत युवाओं को लोन देना, कम कीमत पर, कम इंटरेस्ट पर लोन देना देकर उनको उद्यमी बनाने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। युवाओं को उद्यमी बनाने के लिए, यानी कि युवाओं को रोजगार करने के लिए, स्वरोजगार करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है पीएम मुद्रा योजना के तहत। तो 24 करोड़ का फंड स्वीकृत किया गया है, यानी कि आगे इसके लिए 24 करोड़ का फंड खर्च किया जाएगा, 24 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे इस पर, ताकि युवा अपना रोजगार स्वयं कर सके। इसके लिए तो युवाओं को उद्यमी बनाने के लिए, उद्योगपति बनाने के लिए, आकांक्षाओं को बढ़ावा देने के लिए इसका उपयोग होगा 24 करोड़ रुपए का।
नेक्स्ट देखते हैं पीएम श्री बजट आवंटन। पीएम श्री बजट आवंटन में बढ़ोतरी की गई है। पीएम श्री बजट में 2023-24 में चार हज़ार इतना करोड़ जो है कि इस, इसका बजट था, जबकि 2024-25 में छः हज़ार पचास कर दिया गया है इसको, तो बजट में बढ़ोतरी हुई है। आईआईटी आईआईटी कॉलेज की स्थापना की बात करें तो आईआईटी कॉलेज 2014 में 16 थे 2014 के आसपास 16 थे, जो 2023 तक इसको बढ़ाकर 23 कर दिया गया है आईआईटी की स्थापना। तो आईआईटी की स्थापना के बारे में बढ़ोतरी हुई है, आईआईटी की अपना स्थापना जो है कि बढ़ोतरी हुई है। एम्स एम्स की बात करें एम्स कॉलेज की, तो 2014 में सात एम्स कॉलेज थे और 2022 में 22 एम्स कॉलेज हो चुके, तो एम्स कॉलेज की संख्या में भी बढ़ोतरी देखने को मिली है। विश्व विश्व विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय की बात करें तो 2014 में 723 यूनिवर्सिटीज थी, जबकि 2023 में 1123 यूनिवर्सिटीज खोली जा चुकी है। तो यूनिवर्सिटी की संख्या में भी वृद्धि देखने को मिली है, बढ़ोतरी देखने को मिली है। 723 से 1113 हो चुका है, तो यूनिवर्सिटी की संख्या में बढ़ोतरी देखने को मिली है। किसान अन्नदाता का कल्याण, किसान अन्नदाता का कल्याण, पीएम किसान योजना आपको खूब अच्छी तरह से पता है। पीएम किसान योजना जो किसानों को छह हज़ार रुपये की तीन किस्तें वार्षिक रूप से उपलब्ध कराने के लिए किसान योजना है। तो पीएम किसान योजना के तहत ग्यारह दस ग्यारह दशमलव आठ करोड़ इतना किसानों को प्रत्यक्ष वित्तीय सहायता उपलब्ध कराया जा चुका है। कितना? ग्यारह दशमलव आठ करोड़ इतना किसानों को, जो वो भी डीबीटी के माध्यम से। डीबीटी का मतलब होता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, जो उनके खाते में डायरेक्ट रूप से पैसा पहुंच जाता है, इसलिए भ्रष्टाचार कमी में कमी आती है, बीच में बिचौलियों को नहीं देना पड़ता है। <clears throat> पीएम फसल योजना, चार करोड़ किसानों का फसल का बीमा किया गया है। चार करोड़ किसानों की फसल का बीमा इसके तहत किया गया है, पीएम फसल फसल बीमा योजना के तहत। तेईस लाख करोड़ के व्यापारिक वॉल्यूम का समर्थन करने वाले ई नाम के तहत तेरह सौ इकसठ मंडियों का समेकन किया गया है। तेरह सौ इकसठ, एक हजार तीन सौ इकसठ ई नाम एक पोर्टल है। ई नाम पोर्टल के तहत <clears throat> देश की सभी मंडियों को ऑनलाइन लाना था, जिससे सभी को जानकारी उपलब्ध कराई जा सके। देश की सभी मंडियों को ऑनलाइन लाने के लिए इनाम शुरू किया गया था। तो इसी इनाम के तहत तेरह सौ इकसठ मंडियों का समेकन किया जा चुका है और इसके लिए तेईस लाख करोड़ के व्यापारिक वॉल्यूम का समर्थन किया है, यानी कि इसके लिए इतना रुपए का इसमें इनाम के तहत बेनिफिट हुआ है, ट्रांस समर्थन हुआ है। <clears throat> नारी शक्ति, नारी शक्ति के बारे में क्या क्या काम हुए हैं? सरकार ने नारी शक्ति के बारे में कौन कौन से काम किए हैं? महिला उद्यमियों को तीस करोड़ मुद्रा योजना ऋण संवितरित किए गए हैं। महिला उद्यमी को, यानी कि महिला उद्योगपति महिलाओं को उद्यमी बनाने के लिए, अपना व्यवसाय करने के लिए तीस करोड़ मुद्रा योजना, यानी कि मुद्रा योजना, मुद्रा योजना के तहत तीस करोड़ तक का ऋण वितरित किए गए हैं।
जिससे महिलाएँ अपना रोज़गार, स्वयं रोज़गार प्राप्त कर सकें। दस वर्षों में उच्चतर शिक्षा में महिलाओं के नामांकन में 28 परसेंट की वृद्धि हुई है। 28 परसेंट की वृद्धि, यानी कि उच्चतर शिक्षा में ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, इस प्रकार के उच्चतर शिक्षाओं में महिलाओं की संख्या में पिछले वर्षों से 28 परसेंट की वृद्धि हो चुकी है। तो 28 परसेंट की वृद्धि होगी, यानी कि महिलाओं की संख्या में वृद्धि होगी, जो कि अच्छी बात है। स्टेम स्टेम पाठ्यक्रम में, स्टेम का मतलब होता है science, technology, engineering, mathematics and medicine. इन क्षेत्रों में जो है कि चाहे साइंस का क्षेत्र, चाहे टेक्नोलॉजी, चाहे इंजीनियरिंग, चाहे मैथ्स के, चाहे मैथमेटिक्स के, चाहे इंजीनियरिंग के, इन क्षेत्रों में महिलाओं का तिरालीस परसेंट नामांकन हो चुका है। यानी तिरालीस परसेंट नामांकन का मतलब कि अगर सौ स्टूडेंट टोटल हैं तो सौ में से तिरालीस महिलाएँ ही हैं इन उच्चतर शिक्षाओं में, इन शिक्षाओं में, यानी कि स्टेम कार्यक्रम में। इनको इन इन पाँचों कार्यक्रम को मिलाकर स्टेम बोला जाता है, साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स और मेडिसिन। इन क्षेत्रों में तिरालीस परसेंट महिलाओं का आरक्षण नामांकन हुआ है। इसका मतलब कि अगर सौ स्टूडेंट्स हैं तो सौ में से तिरालीस महिलाएँ हैं, जो कि अच्छी बात है। तिरालीस लाख, सॉरी, एट्टी थ्री लाख, तिरासी लाख स्वयं सहायता समूहों की सहायता से एक करोड़ महिलाएँ लखपति दीदी बनी है। एक करोड़ महिलाएँ लखपति दीदी बनी है, मतलब कि एक करोड़ ऐसी महिलाएँ, ऐसी महिलाएँ हैं जिनको स्वयं सहायता समूहों के द्वारा, एक स्वयं सहायता समूह होता है जो छोटे मोटे ऋण उपलब्ध कराता है, छोटे मोटे ऋण जो है कि दो चार हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार का, इस प्रकार का छोटे ऋण उपलब्ध कराता है। तो तिरालीस लाख स्वयं सहायता समूहों ने इसमें समर्थन किया है, इतने सहायता स्वयं सहायता समूह ने समर्थन किया है और इस समर्थन के ये जो है कि इनको सरकार का समर्थन प्राप्त होता है। तो ये क्या किया है, एक करोड़ जो है महिलाओं को लखपति दीदी बनाई है। लखपति दीदी का मतलब कि वो, वो भी वो महिलाएँ जो है कि एक साल में कम से कम एक लाख रुपए अपने से कमा पाएँगी, लखपति दीदी का ये मतलब है। तो इतनी महिलाएँ यानी कि एक करोड़ महिलाएँ एक साल में कम से कम एक लाख रुपए कमाने में सक्षम हुई हैं। अब देखते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था की वर्तमान स्थिति क्या है। भारतीय अर्थव्यवस्था की वर्तमान स्थिति के बारे में देखते हैं। देखिए भारतीय अर्थव्यवस्था की वर्तमान स्थिति में देखें तो जीडीपी के परसेंटेज के रूप में सीएडी कम हो गई है। सीएडी को कम करना यानी कि सीएडी को कम करने का अनुमान लिया गया है। सीएडी का मतलब होता है current account deficit, current account deficit. Current account deficit का मतलब कि सरकार ने कितना एक्सपोर्ट किया है, सरकार ने कितना एक्सपोर्ट किया है और कितना इंपोर्ट किया है।
इंपोर्ट क्या है, इसका जो है कि अंतर, एक्सपोर्ट कितना कितना क्या है या इंपोर्ट कितना क्या है, इसका अंतर जो होता है सीएडी कहलाता है, करेंट अकाउंट डेफिसिट कहलाता है। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे सरकार ने सपोज करें कि सरकार ने सौ रुपये सौ रुपये का एक्सपोर्ट किया, सौ रुपये का एक्सपोर्ट किया यानी कि विदेशों को सौ रुपये का माल बेचा। उसके बाद एक सौ बीस रुपये का, एक सौ पच्चीस रुपये का मान के चलते हैं, एक सौ पच्चीस रुपये का इंपोर्ट कर दिया, इंपोर्ट कर दिया मतलब कि एक सौ पच्चीस रुपये का माल विदेशों से खरीद लिया। फिर सुने, सपोज करें कि सरकार ने सौ रुपये का एक्सपोर्ट किया, मतलब सौ रुपये का माल विदेशों को बेच दिया अपना माल। एक सौ पच्चीस रुपये का इंपोर्ट किया यानी कि कुछ और खरीद लिया उसकी जगह पर या कुछ भी खरीदे, तो विदेशों से एक सौ पच्चीस रुपये का इंपोर्ट कर दिया मतलब खरीद लिया। अब क्या हो गया, सरकार को कितना नुकसान हो गया, पच्चीस रुपये का नुकसान हो गया। तो नुकसान के लिए माइनस लगाएँगे, तो सरकार को पच्चीस रुपये का है नुकसान हो रहा है। तो इस यहाँ पर क्या हो गया, पच्चीस क्या हो गया, सीएडी हो गया, पच्चीस परसेंट सीएडी हो गया। तो पच्चीस परसेंट सीएडी, ये एक सिर्फ एक एग्जाम्पल है। सीएडी की बात करें तो देखिए सीएडी अब क्या है, सीएडी का मतलब होता है कि जितना कम होगा उतनी अच्छी बात है। सीएडी का मतलब कितना नुकसान हो रहा है, सीधी सी बात है, कितना हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं और कितना इंपोर्ट कर रहे हैं। अगर एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं, इंपोर्ट जो है कि एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं यानी कि विदेशों को कम भेज रहे हैं और मंगा ज़्यादा रहे हैं विदेशों से, मतलब हमारा माइनस में हम जा रहे हैं, यानी कि तो ये इसी को बोलते हैं सीएडी। तो जितना कम होगा, जितना कम माइनस में जाएँगे उतनी अच्छी बात है हमारे लिए है। तो जो है कि आ, ये देखें ग्राफ, ये ग्राफ इस प्रकार से है, ये ग्राफ, ग्राफ इस प्रकार से, यानी कि रैंडम ग्राफ है, बिल्कुल रैंडम ग्राफ है। ये 2014 और ये 2024, 2023 और 2024। तो 2023 जो है कि यहाँ देखिए 2019, 2019 में सर्वाधिक था ये ग्राफ जो है 2019 में सर्वाधिक था, यानी कि दो हज़ार दो हज़ार उन्नीस में कंडीशन बुरी थी, लेकिन धीरे तुरंत अचानक से कंडीशन 2020 में कम हो गई, अच्छी कंडीशन सुधर गई यानी कम हो गया। उसके बाद धीरे धीरे फिर कंडीशन बढ़ने लगी, यानी कि 2023 में बुरी स्थिति आ गई और फिर 2024 में फिर से घट गया। तो एट लास्ट क्या बोलें कि 2024 में सीएडी में कमी आई है। ये 2014 था, इसको जरा से मिटाएँ, ये 2014 है, ये 2014 है यहाँ तक है, और ये 2024 है, तो 2000 यहाँ तक, तो 2014 से 2024 की तुलना करें, 2014 से 2024 की तुलना करें तो थोड़ी सी कमी आई है, यानी कि सीएडी में कमी आई है, और सीएडी में कमी आना अच्छी बात है, लेकिन एट रैंडम है, आप देख सकते हैं इस ग्राफ को एट रैंडम है। बेरोजगारी की बात करें कि बेरोजगारी की दर, बेरोजगार कम होना अच्छी बात है, बेरोजगारी सरकार देश में बेरोजगारी कम होना अच्छी बात है, तो बेरोजगारी की दर में कमी आई है कि नहीं कमी आई, देखिए ये 2017-18 का आंकड़ा है और ये 2023 22-23 का आंकड़ा है। तो 2017-18 से 22-23 में बेरोजगार की बेरोजगारी की दर में लगातार कमी आई है, इस आंकड़े के अनुसार, इस डाटे के अनुसार लगातार कमी आई है, जो कि अच्छी बात है।
अब यहाँ पर देखें, एक बेरोजगारी का डाटा हमने यहाँ पर दिखाया आपको, और एक बेरोजगारी का डाटा यहाँ पर देखिए, ये डिटेल्स में दरअसल है, डिटेल्स में बेरोजगारी का डाटा देखिए 2004 की बात है 2004 से बेरोजगारी दर क्या हुई है 2008 तक घटी है, उसके बाद अचानक से बढ़ी है 2010 तक, उसके बाद धीरे धीरे घटी है और 2020 तक घटती आई है बेरोजगारी की दर। 2020 में जब कोरोना काल आया, जब कोविड कोविड काल आया तो उस समय अचानक से बढ़ी बेरोजगारी की दर, अचानक से बढ़ गई, उसके बाद धीरे धीरे अचानक से घटी। 2022 में, 2020 और 22 के दौरान जो है कि कोविड काल रहा था तो उस समय चरम पर थी बेरोजगारी, उसके बाद अचानक से घटी और उसके बाद धीरे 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 फिर से घटी है, तो 2024 में भी घटना शुरू हुई है। सकल अग्रमियों के परसेंटेज के रूप में जीएनपीए, जीएनपीए कम करना, जीएनपीए का मतलब होता है gross non profit asset, gross non profit asset, gross gross non profit asset का मतलब कि, कि ऐसे ऋण जो होते हैं जिन पर सरकार को ब्याज कम मिलता है अथवा नहीं मिलता है, यानी कि प्रॉफिट सरकार को नहीं होती है। जब प्रॉफिट नहीं होता ऐसे ऋण की संख्या तो कम होनी चाहिए, और ऐसे ऋण की संख्या कम होनी ही अच्छी बात है। तो यहाँ देखते हैं कम होती है कि नहीं, तो ऐसे ऋण की संख्या पहले तो बढ़ी है 2014 से लेकर 2018 तक ये बढ़ी है, उसके बाद कम हुई है, उसके बाद ये कम हुई है, तो 2023 ये है। तो जो है कि इस समय की वर्तमान स्थिति क्या है, वर्तमान स्थिति है कि जीएनपीए में कमी आ रही है और कमी आना अच्छी बात है, तो आप इस ग्राफ से देख सकते हैं। डिजिटल लेन देन में का बढ़ावा आकार, जैसे हमने बताया था DBT, DBT direct benefit transfer हो क्या है, डिजिटल लेन देन ही तो है। तो इस प्रकार से डीबीटी से क्या होता है, भ्रष्टाचार में कमी आती है, बिचौलियों को पैसे नहीं देने पड़ते हैं। इस प्रकार से डिजिटल लेन देन भी, जैसे हम पैसे क्या दुकानों पर जाते हैं खरीदने के लिए और पैसे कैश ना दे करके फ़ोन पे अथवा गूगल पे अथवा इस प्रकार के डिजिटल लेन देन कर लेते हैं, तो इससे क्या होती है, भ्रष्टाचार में कमी आती है, इससे काला धन में भी कमी आती है, बहुत सारी चीज़ों में कमी आती है। तो डिजिटल लेन का बढ़ाना है, डिजिटल लेन का बढ़ता प्रारूप क्या है, एक अच्छी बात है, डिजिटल लेन का बढ़ावा मिलना एक अच्छी बात है। तो यहाँ देख सकते हैं कि डिजिटल लेन देन को बढ़ावा मिल रहा है, यानी कि डिजिटल लेन देन का ग्राफ ऊपर उठ रहा है, इनके बढ़ावा मिल रहा है, जो कि अच्छी बात है। आगे देखते हैं औसत मासिक सकल जीएसटी संग्रहण, यानी कि जीएसटी कलेक्शन। जीएसटी की वसूली तो अच्छी बात है सरकार के जीडीपी के लिए, तो अब देख रहे हैं कि जीएसटी की वसूली लगातार बढ़ती जा रही है, जीएसटी की वसूली लगातार बढ़ती जा रही है, जो कि सरकार के लिए अच्छी बात है। जीएसटी की वसूली भले ही आपके लिए अच्छी बात ना हो, आप जीएसटी नहीं देना उचित समझते हैं, जीएसटी को चोरी करना उचित समझते हैं तो अलग बात है, लेकिन सरकार के लिए ये जरूरी है कि वो जीएसटी अधिक से अधिक कलेक्ट कर पाए। तो जो है कि जीएसटी में कलेक्शन की ग्राफ बढ़ता जा रहा है। आप यहाँ देख सकते हैं हेडलाइन मुद्रास्फीति, एक होता है मुद्रास्फीति कोर इन्फ्लेशन, कोर कोर मुद्रास्फीति, कोर इन्फ्लेशन हेडलाइन इन्फ्लेशन में अंतर यह है, अगर फ़ूड और फ्यूल कीमत को हटा दिया जाए, अगर फ़ूड और फ्यूल को कीमत को हटा दिया जाए तो वहीं कोर इन्फ्लेशन बन जाता है। कोर इन्फ्लेशन बन जाता है फ़ूड और फ्यूल की कीमत को हटा दिया जाए तो। फ़ूड और फ़ूड और फ्यूल की कीमत क्यों हटाया जाता है? क्योंकि ये बहुत जल्दी जल्दी घटते हैं और बढ़ते रहते हैं। ये जो है कि स्थिर नहीं होते हैं इनका दाम। बहुत बहुत जल्दी जल्दी कम अथवा अधिक होते रहते हैं, इसलिए इनको साइड में कर दिया जाता है। और इनको साइड करके जो इन्फ्लेशन की मेज़रमेंट किया जाता है उसे कोर इन्फ्लेशन बोलते हैं। यहाँ पर है हेडलाइन इन्फ्लेशन और हेडलाइन इन्फ्लेशन में क्या रहा है? देख रहे हैं कमी आ रहा है। और किसी चीज़ इन्फ्लेशन का मतलब सीधी सीधी समझ लें महँगाई। ये ये जो है कि बड़ा टॉपिक है, इसको समझने के लिए ज़्यादा समय चाहिए। अब सीधा सीधा समझ ले महँगाई। तो महँगाई क्या हो रही है? कमी हो रही है। पहले यहाँ पर देखें, ये 2014 है 2014 से महँगाई कमी हुई, फिर अचानक से 2019 तक महँगाई कमी हुई 19 के बाद महँगाई में बढ़ोतरी हुई 19 के बाद महँगाई में बढ़ोतरी हुई 23 तक 22 में हालाँकि कम हुआ है, उसके बाद तेईस में बढ़ोतरी हुई, फिर से महँगाई कम में होना शुरू हो गई है 2024 में। तेईस से 2023 से 2024 में महँगाई कम होना शुरू हो गई है। परसेंटेज में कितनी है? 2014 में 9.4 के आसपास थी और 2022 में 6.7 के आसपास है। 2024 में क्या है? 5.5 होना कितनी चाहिए था? होना कितने चाहिए था? होता है 4 percent plus minus two percent. ये होता है, यानी कि फोर, यानी कि दो से लेकर अगर माइनस करेंगे तो दो हो जाएगा, प्लस करेंगे छः हो जाएगा, तो दो से लेकर छः परसेंट तक अगर इन्फ्लेशन होता है तो उसे बहुत अच्छा माना जाता है। तो छः परसेंट से कुछ ज़्यादा है ये, और ये छः परसेंट के बीच है, यानी कि छः परसेंट से कम है तो ठीक है, अभी ठीक है, फिलहाल 2024 में इस डाटा के अनुसार सही है। राजस्व प्राप्तियाँ क्या होती है और राजस्व पूंजी क्या होती है, इन दोनों को देखने के लिए डिटेल्स में हमें जाना पड़ेगा। इन दोनों को डिटेल्स में देखने के लिए डिटेल्स में हमें जाना पड़ेगा, जिसमें आधे घंटे का लगभग समय लग जाएगा। तो इसको डिटेल्स में हम लोग नहीं जाएँगे, इसको अलग वीडियो के माध्यम से हम समझा देंगे। फिलहाल आप ये समझ लें कि राजस्व प्राप्तियाँ का मतलब कि सरकार को पैसा में कितना मिल रहा है और पूंजी प्राप्तियों का मतलब यही है। हालाँकि दोनों में अंतर है, मैं अभी बता दूँ दोनों में अंतर है, लेकिन क्या अंतर है उसकी बात यहाँ नहीं करेंगे। फिलहाल समझ लें कितना प्राप्त कर पा रही है सरकार, पैसा कितना ले पा रही है। तो पैसा ले पा रही है, इसका ग्राफ बढ़ रहा है, मतलब पैसा सरकार के पास ज़्यादा आना शुरू हो गया, इसका मतलब अच्छी बात है। 2023 22-23 का आंकड़ा, 2024-25 का आंकड़ा, यानी कि प्राप्तियाँ ज़्यादा आ रही हैं, अच्छी बात है। इसमें प्राप्तियों में थोड़ा सा कमी हुई है पूंजीगत प्राप्तियों में, तो दोनों का डिटेल्स एक देखें, दोनों का सम्मेलन देखें तो थोड़ी सी बढ़ रही है प्राप्तियाँ, जो कि अच्छी बात है। दोनों में अंतर हम अभी नहीं समझा पाएंगे क्योंकि अभी टाइम उतना नहीं है कि दोनों में अंतर समझा पाएँ, घंटों का वीडियो हो जाएगा अगर दोनों में अंतर समझाएंगे तो। ये राजस्व व्यय और राजस्व और पूंजीगत व्यय, व्यय का मतलब सरकार कितना खर्च कर रही है, ये तो पिछला स्लाइड में देखें कितना प्राप्त कर रही है और कितना खर्च कर रही है, तो खर्च करने का डाटा भी बढ़ रहा है, यानी कि सरकार पैसा अधिक लेगी, जनता से पैसा अधिक वसूलेगी, तो जनता पर खर्च भी तो करना चाहिए उसको ना, तो जनता पर खर्च करना भी अच्छी बात है। खर्च जो है कि <clears throat> जनता से वसूली का ग्राफ बढ़ना भी अच्छी बात है, लेकिन उसी प्रकार से जनता पर खर्च करना भी अच्छी बात है। तो जनता पर खर्च करने का ग्राफ बढ़ रहा है, यहाँ भी बढ़ बढ़ रहा है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि अच्छी बात है, जनता पर खर्च अधिक होने चाहिए। भारतीय अर्थव्यवस्था की वर्तमान स्थिति क्या है, यानी कि रुपये कहाँ से आता है, रुपये कहाँ से आता है सरकार को, रुपये कहाँ से आता है। और अगले स्लाइड में देखेंगे कि सरकार रुपये कहाँ जाता है, यानी कि रुपये कहाँ खर्च करती है सरकार। देखिए रुपये कहाँ से आता है, यानी कि सबसे अधिक रुपये आता है, सबसे बड़ा क्षेत्र ये है, आप देख रहे हैं ये सबसे बड़ा क्षेत्र है, तो सबसे अधिक आता है उधार और अन्य देयदार से, यानी कि 28 परसेंट के आसपास उधार से आता है, यानी कि लोन लेने से आता है पैसा। सरकार के पास पैसा कैसे आता है, लोन लेने से, उधार लेने से सरकार के पास अट्ठा लगभग अगर सौ रुपये सरकार को लेना है, अगर सौ रुपये सरकार को लेना है टोटल, तो सौ रुपये में से अट्ठाईस रुपया तो लोन लेना पड़ेगा सरकार को। उसके बाद ये है उन्नीस परसेंट आयकर, इनकम टैक्स, तो उन्नीस उन्नीस परसेंट जो है कि इनकम टैक्स से आता है, इनकम टैक्स से उन्नीस परसेंट आता है, यानी कि सौ रुपये अगर सरकार को लेना है तो उसमें से अट्ठाईस रुपये उधार लेना पड़ेगा, उन्नीस रुपये इनकम टैक्स से आ जाएगा और सत्रह रुपये कारपोरेट टैक्स से आ जाएगा, कारपोरेट टैक्स से आ जाएगा, सत्रह रुपये कारपोरेट टैक्स से आ जाएगा। इस प्रकार से जीएसटी एवं अन्य से जीएसटी से अट्ठारह रुपये आ जाएगा, अट्ठारह परसेंट जीएसटी से अट्ठारह परसेंट। तो आप इस बात को समझ रहे हैं, समझ रहे होंगे, ये अलग अलग है, यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे फिर एक बार और बता दूं, अगर सरकार को टोटल सौ रुपये चाहिए तो सौ रुपये में से अट्ठाईस रुपये सरकार कहाँ से प्राप्त करेगी, लोन लेगी, यानी कि उधार लेगी। उसके बाद उन्नीस रुपये कहाँ से प्राप्त करेगी, सौ रुपये में से उन्नीस रुपये कहाँ से प्राप्त करेगी, आयकर से, इनकम टैक्स से प्राप्त कर लेगी। अट्ठारह रुपये जीएसटी से प्राप्त कर लेगी, सत्रह रुपये कारपोरेट टैक्स से प्राप्त कर लेगी। इस प्रकार से कर करके धीरे धीरे करके हंड्रेड हो जाएगा रुपया। ये एग्जाम्पल है। इस प्रकार से सरकार रुपये खर्च कहाँ करती है, सरकार के रुपये तो आज आते आ गए सबसे अधिक लोन से, उसके बाद इनकम टैक्स से आ गए, फिर जीएसटी से आ गए, फिर कारपोरेट टैक्स से आ गए। लेकिन सब सबसे अधिक खर्च कहाँ हो करते हैं सरकार, देखिए सबसे अधिक आता कहाँ, लोन से, तो इसका ब्याज देने में सबसे अधिक खर्च होगा, ब्याज देने में बीस परसेंट खर्च होगा, ब्याज भुगतान में, ब्याज भुगतान में तो ब्याज देने में सरकार सौ रुपये, सौ रुपये में से बीस रुपये सरकार ब्याज देने में खर्च कर देती है। उसके बाद करों और शुल्कों का राज्य का भाग, यानी कि राज्यों का भाग, यानी कि राज्यों को पैसा आवंटन करना पड़ता है हर राज्यों को, उन श्रेणी जो है कि तो हर राज्यों को पैसे देने पड़ते हैं, तो राज्यों को उनका हिस्सा देने में, राज्यों को पैसे देने में, राज्यों को अनुदान देने में लगभग बीस रुपया खर्च हो जाता है। बीस रुपया यहाँ खर्च हो गया।
ब्याज देने में, बीस रुपया राज्यों को देने में खर्च हो गया। उसके बाद ये सोलह रुपया केंद्रीय क्षेत्र की योजनाएँ में, केंद्रीय योजनाओं में सोलह रुपया खर्च हो जाता है, सोलह रुपया। और ये हो गया केंद्रीय प्रायोजित योजनाएँ में आठ रुपया, केंद्रीय प्रायोजित योजनाएँ, केंद्रीय प्रायोजित योजनाएँ में आठ रुपया, यानी कि सरकार को सौ रुपया खर्च करने हैं तो बीस रुपया इंटरेस्ट देने में चला जाएगा, लोन लोन का इंटरेस्ट चुकाने में बीस रुपया राज्यों को बांटने में चला जाएगा, सोलह रुपये अपनी योजनाएँ चलाने में चला जाएगा, आठ रुपये केंद्रीय प्रायोजित योजनाओं चलाने में। हालाँकि दोनों में अंतर है, देखिए ये है केंद्रीय योजनाएँ और ये है केंद्रीय प्रायोजित योजनाएँ, दोनों में अंतर क्या है? दोनों में अंतर है कि केंद्रीय योजनाएँ का मतलब कि सरकार यानी कि केंद्र सरकार अपने से ये कोई योजना चलाएगी और उसका पूरा का पूरा पैसा यानी कि हंड्रेड परसेंट खर्च सरकार का होगा, केंद्र सरकार का ही होगा, इसे बोलेंगे केंद्रीय योजनाएँ। उसी प्रकार कुछ केंद्रीय प्रायोजित योजनाएँ यानी कि सरकार उसका प्रायोजित करेगी, यानी कि सरकार उसमें सहायता करेगी, यानी कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों मिलकर इस योजना को चलाएगी। कुछ हिस्सा केंद्र सरकार का होगा उसमें, कुछ हिस्सा राज्य सरकार का होगा, तो इसलिए इसे केंद्रीय प्रायोजित योजनाएँ बोलेंगे। इसमें इस इसमें पूरा का पूरा राज्य केंद्र सरकार का होगा हंड्रेड परसेंट, और इसमें पूरा का पूरा नहीं होगा, कुछ हिस्सा राज्य का भी होगा, स्टेट का भी कुछ हिस्सा होगा और कुछ हिस्सा केंद्र का होगा। जैसे विशेष राज्य का दर्जा है, यानी कि पहाड़ी क्षेत्र है, पहाड़ी एरिया को, पहाड़ी राज्य कोई है, विशेष राज्य का दर्जा वाला पहाड़ी राज्य है, तो दस परसेंट जो है कि राज्य तय देगा और नाइन्टी परसेंट खर्चा केंद्र दे देगी। या सामान्य राज्य है तो सिक्सटी परसेंट केंद्र दे दी, चालीस परसेंट राज्य दे देगा। तो इस प्रकार से केंद्रीय प्रायोजित योजनाएँ और केंद्रीय योजनाएँ में अंतर है, आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट देखते हैं, आगे समझते हैं बजट में शामिल घोषणाएँ। अब इतना तो हम लोग चर्चा कर लिए कि किस प्रकार का क्या हुआ है, गरीबी बढ़ रही है, घट रही है, जेएनपीए बढ़ रहा है, घट रहा है, इसके बारे में सब कुछ हम लोग देख लेने की कोशिश किए। उसके बाद बजट में शामिल घोषणाएँ, बजट में क्या क्या शामिल किया गया, सरकार ने बजट में क्या शामिल किया गया, क्योंकि अंतरिम बजट था, क्योंकि चुनाव है तो अंतरिम बजट ही होगा, मैंने पहले ही बता दिया, तो अंतरिम बजट है तो कम ही घोषणाएँ हुई, लेकिन क्या क्या हुई इसके बारे में देखते हैं। 2070 तक निवल शून्य की प्रतिबद्धता, 2070 तक यानी कि 2070 तक शून्य कार्बन का लक्ष्य रखा गया है कि 2070 के बाद हम, हम भारत में शून्य कार्बन उत्सर्जित होगा, यानी कि कार्बन उत्सर्जित बिल्कुल नहीं होगा। तो 2070 तक शून्य कार्बन का लक्ष्य रखा गया। इसके तहत पवन ऊर्जा के लिए व्यवहारिता अंतर निधियन, व्यवहारिता अंतर्निधियन का मतलब कि पवन ऊर्जा, पवन ऊर्जा के सेक्टर में काम करने के लिए अगर किसी कंपनी को कहेंगे।
क्योंकि पवन पवन ऊर्जा के सेक्टर में अगर काम करने के लिए अगर किसी कंपनी को कहेंगे तो कंपनी काम नहीं करना चाहेगी। क्यों नहीं करना चाहेगी? क्योंकि उसमें स्कोप नहीं है, उसमें प्रॉफिट कम है। कंपनी को तो प्रॉफिट चाहिए ना, तो प्रॉफिट कम है पवन ऊर्जा पवन ऊर्जा के क्षेत्र में काम करने के लिए। अगर आप कहेंगे पवन ऊर्जा के क्षेत्र में काम करने के लिए वो नहीं करेगी, तो उसके लिए क्या करना होगा, उसको जो भी लॉस हो रहा है उसको वहन करना होगा, सरकार को देना पड़ेगा कंपनी को। कंपनी को सरकार देगी जो उसका लॉस होगा, तभी वो काम करेगी। तो इसी को बोलते हैं व्यवहार्यता अंतर्निधियन। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर उसको चलाने के लिए सौ रुपये चाहिए, फॉर एग्जाम्पल है, अगर उसको कंपनी को चलाने के लिए अच्छे ढंग से सुचारू रूप से चलने के लिए उसे सौ रुपये चाहिए और वो प्राप्त कर पा रही है सिर्फ सिर्फ सत्तर रुपये ही, तो तीस रुपये कहाँ से आएंगे? वो तो कंपनी लास्ट में चली जाएगी ना। तो तीस रुपये जो बचा है वो सरकार देगी और इसी तीस रुपये को बोलते हैं व्यवहार्यता अंतर्निधियन, यानी कि जो सरकार देगी ताकि वो सुचारू रूप से उसका कोई घाटा ना हो, चल सके। तो पवन ऊर्जा के क्षेत्र में ऐसा काम किया जाएगा। कोयला गैसीकरण और तरलीकरण की स्थापना की जाएगी। कोयला गैसीकरण और तरलीकरण की स्थापना की जाएगी, यानी कि कोयला सोयला को लिक्विड में फिर वेपर में कन्वर्ट किया जाएगा। लिक्विड में पहले कन्वर्ट करके, यानी कि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर उसे दे देंगे तो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर और टेम्परेचर दे देंगे तो भाप में यानी गैस में परिवर्तित हो जाएगा, जिससे जो है कि कार्बन का उत्सर्जन कम हो जाएगा, क्योंकि 2070 तक शून्य कार्बन चाहिए ना। सीएनजी, एलपीजी और संपीड़ित बायोगैस का चरणबद्ध अनिवार्य मिश्रण, यानी कि अनिवार्य रूप से धीरे धीरे करके मिश्रण किया जाएगा। जैसे पेट्रोल में इथेनॉल का मिलाया जा रहा है, जैसे पेट्रोल में इथेनॉल मिलाया जा रहा है, उसी प्रकार से चरणबद्ध करके संपीड़ित जितना भी बायोगैस है उनका चरणबद्ध जो है कि मिश्रण किया जाएगा धीरे धीरे करके। बायोमास एकत्रीकरण मशीनरी की खरीद के लिए वित्तीय सहायता, यानी किसके लिए, मशीनरी खरीद के लिए वित्तीय सहायता सरकार उपलब्ध कराएगी। छत पर सौर ऊर्जा प्रणाली की स्थापना, छत पर सौर ऊर्जा प्रणाली की स्थापना, सौर ऊर्जा प्रणाली यानी कि छत पर सौर ऊर्जा कर लगवाकर और बिजली बनाना। प्रति माह तीन सौ यूनिट, प्रति माह तीन सौ यूनिट की फ्री बिजली पाने में एक करोड़ परिवारों की सहायता सरकार करने वाली है। लगभग एक करोड़ के परिवारों की सहायता करने वाली है। जो एक करोड़ लोग क्या करेंगे, प्रति माह कम से कम तीन सौ यूनिट बिजली पवन ऊर्जा सॉरी छत पर सौर ऊर्जा से बना पाएंगे अपने लिए। सार्वजनिक परिवहन नेटवर्क के लिए ई बस को अपनाना, और ई बस से क्या होगा, कार्बन कमी होगी, क्योंकि 2070 तक शून्य कार्बन के लक्ष्य पर जाना है, तो इसके लिए सरकार जो है कि सहायता करेगी। ई वाहन के विनिर्माण और चार्जिंग द्वारा ई वाहन इकोसिस्टम को मजबूत बनाना, यानी कि इकोसिस्टम ई वाहन के लिए कोई भी इलेक्ट्रिक वाहन के लिए, इलेक्ट्रिक वाहन भी कोई भी कंपनी अगर इलेक्ट्रिक वाहन बनाती है और इलेक्ट्रिक वाहन जो है कि बेचती है तो उसको सरकार सहायता करेगी, उसको सरकार सब्सिडी देगी, तो इस प्रकार से सरकार का योगदान प्राप्त होगा। अवसंरचना और निवेश, अवसंरचना और निवेश में क्या क्या होगा, लॉजिस्टिक कार्य कुशलता बढ़ाने तथा लागत को कम करने के लिए पीएम गति शक्ति, पीएम गति शक्ति या पीएम शक्ति गति।
तो पीएम गति शक्ति एक योजना है जिसके अंतर्गत तीन बड़े रेलवे कॉरिडोर कार्यक्रमों को लागू किया जाएगा। तीन बड़े बड़े रेलवे कॉरिडोर को लागू किया जाएगा जिसके तहत रेलवे जो है कि रेलवे का जाल जो है सन, रेलवे संजाल जो है रेलवे रेलवे पटरियों का जाल जो है और अधिक हो पाएगा, जिससे ट्रांस जिससे परिवहन की सुविधा जो है कि और आसान से आसान हो पाएगी। द्विपक्षीय निवेश समझौते के माध्यम से विदेशी निवेश को बढ़ावा देना, यानी कि द्विपक्षीय निवेश समझौता यानी कि सरकार जो है कि अन्य पक्ष से यानी कि मल्टीनेशनल कंपनियों से बा, बात करके समझौता करके विदेशी निवेश को यानी कि विदेशी कंपनियों में भारत में भारत में निवेश करने को बढ़ावा देगी। उड़ान योजना, एक उड़ान योजना था उड़े देश का आम नागरिक, यानी कि चप्पल हवाई चप्पल वालों को भी उड़ाना है हेलीकॉप्टर में और एयर एरोप्लेन में उड़ाना है, वही था उड़ान योजना। तो उड़ान योजना उड़े देश का आम नागरिक। उड़ान योजना के अंतर्गत मौजूदा हवाई अड्डों को जितने भी हवाई अड्डे हैं मौजूद हैं उनका आधुनिकीकरण किया जाएगा तथा विस्तार किया जाएगा तथा एवं नए हवाई अड्डों का व्यापक विकास होगा तथा इस प्रकार के नए और भी नए हवाई अड्डे बनाए जाएंगे। मेट्रो रेल और नामों मेट्रो रेल और नामों का भारत के द्वारा शहरों में परिवर्तन को बढ़ावा देगा। तो मेट्रो रेल जो है कि बड़े बड़े शहरों में, अधिकांश बड़े बड़े शहरों में मेट्रो रेल पहले से है, जिनका नेटवर्क भी अच्छा खासा है, जैसे नई जैसे दिल्ली में है, कोलकाता में है, लखनऊ में है, तो इसी प्रकार से बड़े बड़े शहरों में मेट्रो हैं। लेकिन जिन शहरों में मेट्रो नहीं भी है वहाँ भी मेट्रो का संचालन किया जाएगा और मेट्रो संचालन को बढ़ावा दिया जाएगा और मेट्रो वहाँ पर संचालित की जाएगी। ये सरकार की अवसंरचना योजना है। स्वास्थ्य के क्षेत्र में सरकार क्या करने वाली है? बालिकाओं यानी कि छः नौ से चौदह वर्ष के बालिकाओं को सर्वाइकल कैंसर के टीकाकरण के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। नौ से नौ वर्ष से चौदह वर्ष तक के लिए जो भी लड़कियां हैं, बालिकाएं हैं, उनको प्रोत्साहित किया जाएगा कि वो वो जो है सर्वाइकल कैंसर का टीका लगवा सकें। ये सर्वाइकल कैंसर जो है कि सर्वाइकल कैंसर आपको पता होगा प्राइवेट पार्ट में होने वाला एक कैंसर है जिसकी वजह से समस्याएं होती है आगे चलकर। तो इसके लिए जो है कि कैंसर टीकाकरण यानी कि वैक्सीनेशन कराए जाएंगे। वैक्सीनेशन के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा नौ से चौदह वर्ष के बालिकाओं को। बेहतर पोषण, बेहतर पोषण उपलब्धता बचपन में आरंभिक देखभाल और विकास के लिए सक्षम आंगनबाड़ी एवं पोषण के पोषण कार्यक्रम 2.0 में तेजी लाई जाएगी। यानी कि पोषण की उपलब्धता सुनिश्चित कराने के लिए, बेहतर पोषण की उपलब्धता सुनिश्चित कराने के लिए और आरंभिक देखभाल के लिए यानी कि नवजात शिशु के आरंभिक देखभाल के लिए आंगनबाड़ी कार्यक्रम को तथा 2.0 पोषण 2.0 कार्यक्रम को और तेजी से को विकसित किया जाएगा और तेजी इसमें लाई जाएगी।
मिशन इंद्रधनुष के लिए यूविन मिस प्लेटफॉर्म तैयार किया जाएगा। यूविन एक ऐसा प्लेटफॉर्म होगा जहां पर वैक्सीनेशन, जब दरअसल मिशन इंद्रधनुष जो है वैक्सीनेशन के क्षेत्र में काम करता है, इसका उद्देश्य वैक्सीनेशन कराना है, यानी कि टीकाकरण कराना है। तो इसके लिए एक यूविन प्लेटफॉर्म तैयार किया जाएगा, जिसके इसके तहत यूविन के तहत ही पता चल पाएगा कि कितने लोग वैक्सीनेट हो पाए हैं, कितने लोग वैक्सीनेट नहीं हो पाए, किस क्षेत्र में किसने कितने लोगों ने वैक्सीनेशन कराया है और किस क्षेत्र में कितने लोगों ने वैक्सीनेशन नहीं कराया है। जैसे आप लोगों ने देखा था कोविड कोविड नाइन्टीन जब चला था तो उसका वैक्सीनेशन जब चल हो रहा था तो उस समय इसका पोर्टल का यूज किया गया था। आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत सभी आशा कर्मियों, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं को स्वास्थ्य बीमा उपलब्ध कराए जाएंगे। आवासन के क्षेत्र में सरकार क्या करने वाली है? प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना जिसमें घर बनाए जाते हैं, गरीब के लिए घर बनाए जाते हैं, तो तीन करोड़ आवास के लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल रही है। सरकार का ऐसा मानना है कि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत तीन करोड़ आवास सरकार ने बना दिया है और तीन करोड़ आवास सरकार ने बनाकर आवंटित कर दिया है। और अगले पाँच वर्षों में अगर सरकार आती है तो अगले पाँच वर्षों में और दो करोड़ जो है कि आवास उपलब्ध करा देगी। तीन करोड़ के अतिरिक्त दो करोड़ और भी आवास उपलब्ध करा देगी सरकार अगर बनती है तो, ऐसा सरकार का है घोषणा। अपना घर खरीदने तथा बनाने के लिए मध्यम वर्ग को प्रोत्साहित करने हेतु मध्यम वर्ग आवास योजना प्रारंभ की जाएगी। एक और योजना लाई जाएगी, ये तो गरीब के लिए है, प्रधानमंत्री आवास योजना गरीब के लिए है, लेकिन एक और आवास योजना लाई जाएगी जिसका नाम होगा मध्यम वर्ग आवास योजना। इसके तहत क्या होगा, मध्यम वर्ग के व्यक्तियों को अपना घर खरीदने के लिए अथवा अपना घर बनवाने के लिए कुछ उसमें सहायता प्रदान की जाएगी। पर्यटन कारोबार को आकर्षित करने तथा स्थानीय उद्यमशीलता के अवसरों को बढ़ावा देने के लिए ऐतिहासिक पर्यटन स्थलों का प्रारंभ करने हेतु राज्यों को प्रोत्साहित किया जाएगा। यानी कि कारोबार को आकर्षित करने के लिए तथा स्थानीय उद्यमशीलता, जो भी लोकल जो है कि उद्यम है उनको और उनके अवसरों को बढ़ावा देने के लिए ऐतिहासिक पर्यटक स्थल, ऐतिहासिक पर्यटन स्थलों का विकास को प्रारंभ किया जाएगा। इससे क्या होगा, कोई ऐतिहासिक पर्यटन स्थल होगा, वहां पर देखने के लिए लोग आएंगे, वहां पर घूमने के लिए लोग आएंगे, और जब घूमने के लिए लोग आएंगे तो वहां का जो भी लोकल वहां का रोजगार होगा, चाहे जो कुछ भी लोकल रोजगार हो, तो उस लोकल रोजगार को वहां पर क्या होगा, बढ़ावा मिलेगा, वहां पर उसको राजस्व प्राप्त हो पाएगा। तो इसके लिए सरकार प्रयास करेगी और राज्यों को प्रोत्साहित करेगी कि राज्य ऐसा करें। विकास को बढ़ावा देने के लिए राज्यों को दीर्घावधिक ब्याज ऋण मुक्त, ब्याज मुक्त ऋण उपलब्ध कराए जाएंगे। यानी कि इसके बाद सभी राज्यों को विकास को बढ़ावा देने के लिए, विकास प्रोत्साहित हो सके इसके लिए सभी राज्यों को, सभी राज्यों को क्या किया जाएगा, पैसे दिए जाएंगे, दीर्घावधिक ब्याज दिए जाएंगे, पैसे दिए जाएंगे, ब्याज दिए जाएंगे और वो ब्याज जो है कि दीर्घावधिक दिए जाएंगे, यानी कि अधिक समय के लिए दिए जाएंगे तथा वो क्या होंगे, ऋण मुक्त हो गए, उस पर कोई भी इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा। ये सरकार की घोषणा है पर्यटन के क्षेत्र में। जी ट्वेंटी की बात हुई है इसमें कि साठ स्थानों पर जी ट्वेंटी की बैठकें आयोजित की गई थी। जी ट्वेंटी की बैठकें साठ स्थानों पर आयोजित की गई थी। इससे क्या हुआ, वैश्विक दर्शकों को भारत की विविधता दिखाई गई, यानी कि जितने भी विश्व भर के दर्शक हैं उनको भारत की विविधता दिखाई गई। एक स्थान पर अगर जी ट्वेंटी का आयोजन हुआ होता तो सिर्फ एक ही जगह की दिखती विविधता, लेकिन साठ स्थानों पर अगर जी ट्वेंटी का बैठक हुआ तो इससे क्या होगी, साठ स्थानों की विविधता विश्व के दर्शकों को दिखाई दी और इससे क्या होगा, दर्शक प्रभावित होंगे और भारत में घूमना चाहेंगे, भारत में आना चाहेंगे। तो भारत में जब आएंगे तो यहाँ के भारत का जो लोकल उद्यम है उसको बढ़ावा मिलेगा। लक्षद्वीप सहित अन्य द्वीपों को कनेक्टिविटी, पर्यटन अवसंरचना और सुविधाओं के लिए परियोजना आरंभ की जाएगी। लक्षद्वीप के बारे में चर्चा, लक्षद्वीप और मालदीव के बारे में खूब आप सुने होंगे, तो इसके तहत लक्षद्वीप की भी चर्चा इसमें की गई है बजट में और बताया गया है कि लक्षद्वीप तथा अन्य भी द्वीप जैसे अंडमान हो इत्यादि, तो लक्षद्वीप तथा अन्य भी द्वीप को कनेक्टिविटी, पर्यटन और संरचना सुविधाओं के लिए परियोजना आरंभ की जाएगी। यानी कि भारत की मुख्य भूमि से इन द्वीपों को जोड़ा जाएगा पत्तन के द्वारा, यानी कि पत्तन के द्वारा या हवाई द्वारा, हवाई क्षेत्र के द्वारा, पत्तन के द्वारा, हवाई सुविधाओं के द्वारा इसको मुख्य भूमि से जोड़ने का प्रयास किया जाएगा, मुख्य भूमि से जोड़ा जाएगा। तो इसके बारे में जो है कि बजट में घोषणा की गई है। अब देखते हैं कि किन किन मंत्रालयों को विशिष्ट आवंटन प्राप्त हुआ है, किन मंत्रालयों को कितना पैसा दिया गया है। देखिए, सबसे अधिक जो है रक्षा मंत्रालय को पैसा दिया गया है छह दशमलव दो लाख करोड़ रुपए। सबसे अधिक रक्षा मंत्रालय को छह दशमलव दो लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। इसके बाद सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय को दो दशमलव सात लाख करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। रेल मंत्रालय को दो दशमलव पाँच पाँच लाख करोड़ रुपए। उपभोक्ता मामले और खाद्य सार्वजनिक वितरण मंत्रालय को टू पॉइंट वन थ्री लाख करोड़ रुपए। गृह मंत्रालय को टू पॉइंट जीरो थ्री लाख करोड़ रुपए। ग्रामीण विकास मंत्रालय को वन पॉइंट सेवन सेवन लाख करोड़ रुपए। रसायन उर्वरक मंत्रालय को वन पॉइंट सिक्स एट करोड़ रुपए। संचार मंत्रालय को वन पॉइंट थ्री सेवन करोड़ रुपए और कृषि और विकास कल्याण मंत्रालय को वन पॉइंट टू सेवन लाख करोड़ रुपए। इतने करोड़ रुपए जो है कि इन मंत्रालयों को आवंटित किए गए हैं। ये रहा बजट। तो ये बजट के बारे में चर्चा हुई। अगर ये Video अच्छी लगे तो Video को लाइक कर दीजिएगा, Video को शेयर भी कीजिएगा तथा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव Video सबसे पहले आपको देखने को मिल पाए। धन्यवाद।